अब दोस्तों पर आपका बाई कर जोन में स्वागत है अगर आप ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबस्क्राइब कर लें इसके बाद बेल एकन को बटन दबा लें हमारी हर नई ब्रेट्स पाने के लिए दोस्तों धन्यवाद है दोस्तों अब आफ़ पास प्लेटिन अवड़ी जो इसमें झोट मार रहा है तो ज्यादा ही दोस्तों अच्द पीछे ट्रेल होने की यवाज आ रही है उन्म को गया जाती है पे उतल कै डावाज आ रही है और गाड़ी ऐसे लगता है अन्बैलेंस हो रही है तो इस चीज को कैसे सही करें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों और सबस्पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करने मेरे दोस्तों यह हमारा प्लास प्लैटीन है तो इसका पिछला टायर हम चेक करते हैं और जो टायर टाइट हो रहा है इसके लिए हम अलका सब ब्रेक लूस कर देते हैं अब टायर फ्री चल रहा है इसमें लेकिन प्ले नहीं है मेरे दोस्तों इसका एक बारी टायर कनट कर अपको प्ले लग रही तो टायर कनट टाइट करके देखिएगा दोस्तों हम पीछे आते हैं इसके जूले की प्ले चेक करते हैं कि जूले में कितनी प्ले है तो दोस्तों जूले में तो इसके प्ले लग रही है और ज्यादा प्ले लग रही है मेरे दोस्तों इसके जूले में दोस्तों काफी प्ले है ये देखिए तो इसको देखते हैं या तो नट लूज होगा या इसके बुश खराब हो रहे होंगे अगर नट लूज होगा तो नट टाइट होकी बात बन जाएगी अगर भूल जूले के बुश खराब होंगे तो नट टाइट करने के बाद बात नहीं बनेगी मेरे दोस्तों जैसा कि यह देखिए दोस्तों यह काफी डीला पड़ा है जूले का बुश तो इसने कई और भी जगे दिखाया लेकिन इसको गलत बताया गया इसके काफी पैसे बताया गया थे जो कि इसका नट लूज था उसने नट टाइट करके भी नहीं देखा तो दोस्तों हम इसको अच्छी तरीके से अपना टाइट कर लेते हैं और दोस्तों यह टाइट हो चुका है लिए वर यह जोड लगा के देखते हैं यह अच्छी तरीके से टाइट कर लिए इसमें प्ले होगी तो आपको गाड़ी चलाने में अन्ब्लेंस फील होगा और उससे आपको बैटर पिक अप और मैलेज नहीं मिलेगी आपको मुझा भी नहीं आएगा चलाने में दोस्तों यह देखिए दोस्ता बिलकुल यह प्ले बिलकुल सही है तो दोस्तों यह इसमें जो थी यह दिक्कत थी कि यह नट लूस था इसकी वैसे इसके जूले में प्ले आ रहाई थी और अगर यह ऐसे नहीं होता तो दोस्तों इसका जूला खोल के इसके बुश डालने पड़ते तो ऐसे ही बात बन गई चलो कोई बात नहीं जो दोस्तों यह हमारी वीडियो थी और देखने के लिए धन्यवाद और हमारी वीडियो के सब्सक्राइब करें और कोमेंट करें और कोई परेशानी है और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद